यूरिक एसिड की समस्या आजकल बहुत कॉमन है। यूरिक एसिड है तो हमारी बॉडी की एक नॉर्मल चीज़, लेकिन जब ये ज़्यादा बढ़ जाता है तो क्या इसको कंट्रोल करने के लिए हम कुछ घरेलू उपाय अपना सकते हैं? कौन सी ऐसी homoeopathic medicine है जिसको इस्तेमाल करके हम अपने यूरिक एसिड लेवल्स को नॉर्मल लेवल में रख सकते हैं और हमेशा के लिए ठीक कर सकते हैं? दोस्तों, मेरा नाम है DrNamrata Srivastava, आपकी सेहत की दोस्त, और आज आपसे इसी विषय पर बात करूंगी और आपको जानकारी दूंगी कि यूरिक एसिड को किस तरह से घरेलू चीज़ों को हम अपनाकर बिल्कुल कंट्रोल रख सकते हैं और एक बहुत ही इफेक्टिव homoeopathic medicine के बारे में। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। वीडियो शुरू करने से पहले आपसे एक बहुत ही प्यार भरी रिक्वेस्ट है कि आप वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इसी तरीके का इंफॉर्मेशनल कंटेंट आपको आगे भी देखने को मिले। दोस्तों, एक्चुअली यूरिक एसिड हमारी बॉडी में हमेशा बनता रहता है। ये एक एंड प्रोडक्ट होता है डाइजेशन का। एक तत्व होता है भोजन में जिसे कहा जाता है प्यूरिन्स। जिन चीज़ों के अंदर प्यूरिन्स ज़्यादा पाए जाते हैं उनका जब एंड डाइजेशन होता है तो उसके एंड प्रोडक्ट यानी कि जो अंतिम जो पदार्थ होता है उसके रूप में यूरिक एसिड यानी एक वेस्ट मटेरियल के रूप में हमारे ब्लड में आता है। नॉर्मली हमारी बॉडी में यूरिक एसिड बनता रहता है और हमारी किडनीज के द्वारा इसे एक्सेस जो होता है वो फिल्टर कर दिया जाता है। लेकिन अगर बाई चांस किसी कारणवश अगर आपकी ब्लड में यूरिक एसिड जो लेवल है वो बढ़ने लगे, बहुत ज़्यादा निर्माण होने लगे, या फिर आपकी किडनीज सही तरीके से इसे फ्लश आउट ना करने पाए, तो फिर यूरिक एसिड लेवल आपके ब्लड का वो राइज करने लगता है यानी बढ़ने लगता है। इसके बाद इसके जो क्रिस्टल्स होते हैं, यूरिक एसिड एक तरीके का वेस्ट प्रोडक्ट है और इसके क्रिस्टल्स जो होते हैं ये आपके अलग-अलग जॉइंट्स यानी जोड़ों में जाकर जमा हो जाते हैं। जोड़ों में जमा होने के बाद वहाँ पे स्वेलिंग हो जाती है, वहाँ पे लाल हो जाता है यानी रेडनेस हो जाती है और सीवियर पेन होता है। एक खास बात यह भी है कि जिन लोगों को बार-बार पथरी होती है उसके पीछे भी कहीं ना कहीं हाई यूरिक-एसिड की वजह से ही ऐसा होता है। यानी कि अगर आपका यूरिक एसिड लेवल बार-बार सीमा के बाहर पहुंच जाता है तो वो एक्सेस यूरिक एसिड आपका पथरी के फॉर्म में जाके किडनी में जमा हो जाता है। इसलिए अगर किसी को पथरी बार-बार बन रही हो तो उसे अपना यूरिक एसिड लेवल भी ज़रूर चेक करवाना चाहिए। दोस्तों, अब आपको ये भी जानना चाहिए कि आखिर में अगर यूरिक एसिड की प्रॉब्लम हो रही है, आपका blood uric acid level rise कर रहा है, तो कौन-कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जिनको कि आपको अवॉइड करना चाहिए ताकि आप नेचुरली अपने यूरिक एसिड लेवल को कंट्रोल में रख सकें।
इसमें सबसे ज़रूरी बात यह है कि आप स्मोकिंग और अल्कोहल यानी कि धूम्रपान और शराब की लत से दूर रहें। ये दोनों ऐसे बहुत बड़े कारण हैं जिसकी वजह से यूरिक एसिड की प्रॉब्लम बहुत ज़्यादा बढ़ती है। इसके अलावा आपको कुछ भोजन में चीज़ें हैं, कुछ खाने पीने की चीज़ें हैं, उनको अवॉइड करना चाहिए, जैसे कि अरहर की दाल, राजमा, काबुली चना, इसके अलावा मटर, गोभी और मीट, यानी कि मीट और मीट से बनी हुई जो भी आपके नॉनवेज वाली जो चीज़ें हैं उनसे बहुत ज़्यादा मात्रा में यूरिक एसिड बनता है। तो अगर आपको हाई यूरिक एसिड लेवल की प्रॉब्लम है तो इन सारी चीज़ों से आपको बचना चाहिए। अब आप पूछेंगे कि हमें कौन सी दाल खानी चाहिए, तो देखिए आप कभी भी एक किस्म की दाल ना खाएं। अगर आप अरहर की दाल खाते हैं तो आप रोज़ अरहर की दाल ना खाएं, बल्कि आपको बीच-बीच में दूसरी जो चीज़ें हैं उनको भी इनकॉर्पोरेट करना चाहिए। जैसे मूंग की दाल है, इसमें बहुत ज़्यादा मात्रा में यूरिक एसिड नहीं बनता है, इसलिए इसको भी इंक्लूड करें। इसके अलावा अलग-अलग तरीके की दाल आप प्रयोग कर सकते हैं। एक बहुत ही अच्छा जो चीज़ है हमारे डाइट में जो हम लोग इंक्लूड कर सकते हैं वो है बाजरा। ज्वार और बाजरा ऐसे मोटे अनाज हैं जिनको कि अगर आप कहें कि वो एब्जॉर्ब कर लेते हैं, जो आपके हाई यूरिक एसिड लेवल हैं उनको वो काफ़ी तरीके अच्छी तरीके से मेंटेन कर लेते हैं, और इसीलिए ज्वार और बाजरे की रोटी को बनाकर भी आप अपनी डाइट में शामिल कर सकते हैं। तो दोस्त, दोस्तों चलिए बिना किसी देरी के अब आपको बताती हूँ कि कौन सी ऐसी मेडिसिन है, कौन सी ऐसी दवा है होम्योपैथी में जिसको कि इस्तेमाल करके हम अपने यूरिक एसिड लेवल को कंट्रोल में रख सकते हैं। दोस्तों अगर आप मेरे चैनल पे पहली बार आए हैं तो ज़रूर चैनल को लाइक कीजिएगा, वीडियो को शेयर कीजिएगा और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा ताकि इसी तरीके के इंफॉर्मेशनल वीडियोस आपको आगे भी देखने को मिले। तो दोस्तों मेडिसिन का नाम है अर्टिका यूरेंस। अर्टिका यूरेंस अगर कहा जाए कि होम्योपैथी में लगभग स्पेसिफिक मेडिसिन है जिससे कि यूरिक एसिड लेवल्स काफ़ी अच्छी क्वांटिटी में डाउन होता है। अगर अर्टिका यूरेंस की खासियत की अगर बात की जाए तो अगर किसी को गठिया की प्रॉब्लम हो रही है यूरिक एसिड बढ़ने की वजह से और साथ ही साथ उसको अर्टिकेरिया भी हो रहा है, जिसे मान लीजिए जिसे पित्ती उछलना भी कहते हैं, आपके शरीर पे पित्ती पड़ रही है, पित्ती उछल जा रही है और साथ ही साथ आपको जोड़ों का दर्द भी हो रहा है, जोड़ लाल हो गए हैं, जोड़ों में सूजन हो रही है, आपको चलने फिरने में भी दिक्कत हो रही है, या फिर आपको किडनी स्टोन्स बार-बार बन रहे हैं, तो इस तरीके के जो कलेक्टिव सिम्टम्स आपके बनते हैं जिसमें कि आपका जोड़ों का दर्द, स्किन की कंडीशन और इसके अलावा आपका जो किडनी स्टोन है, अगर इसमें से दो कंडीशन भी आपकी मैच कर रही है और आप अर्टिका यूरेंस मदर टिंचर का इस्तेमाल करते हैं तो ये काफ़ी इफेक्टिवली उस चीज़ को लोअर करता है, यानी कम कर देता है और समस्या में आराम दिलाता है।
दोस्तों, अर्टिका यूरेंस को कैसे इस्तेमाल करना है अब आपको ये भी जानना चाहिए। इसे जनरली मदर टिंचर के फॉर्म में इस्तेमाल किया जाता है और इसकी 10 बूंद आधे कप पानी में, या अगर गुनगुना पानी है तो और बेहतर है, इसे सुबह दोपहर शाम 3 बार लिया जा सकता है। ऐसा करने से आपको 1 या 2 हफ्ते में आराम तो मिल जाता है, लेकिन अगर कंटिन्यू करने की बात की जाए तो आप इसे 1 महीने तक कंटिन्यू कर सकते हैं। उसके बाद आप दोबारा टेस्ट करवा के देखिए कि आपका कितना इम्प्रूवमेंट हुआ है, और अगर आपको स्टोन है या फिर अगर आपको बार-बार स्टोन बन रहा है यूरिक एसिड की वजह से, तो उसमें भी स्टोन के साइज में आपको अंतर देखने को मिलता है। तो दोस्तों, ये थी कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट्स यूरिक एसिड के बारे में, क्या आपको खाना चाहिए, क्या नहीं खाना चाहिए, क्या अवॉइड करना चाहिए, और होम्योपैथी की बेस्ट मेडिसिन के बारे में। उम्मीद करती हूँ कि आज का वीडियो आप सभी को बहुत पसंद आया होगा, आपने कुछ नया सीखा होगा। अगर आपको अच्छा लगे तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा और फ्रेंड्स और फैमिली में ज़रूर बताइएगा इस इंफॉर्मेशनल कंटेंट के बारे में। तो फिर मिलती हूँ आपसे ऐसे ही कुछ जानकारी लेकर, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, जय हिंद, वंदे मातरम।